यहां की इस्थिती भी खाती पुरा राम मंदिर की इस्थिती भी कुछ ऐसी ही थी बहुत पुरानी बात नहीं है परम्पुज प्रातस्मर्णी महामंडलेस्वर स्रीमान स्री बालकृष्ण दास्री महाराजी ललितपुर्बाले महाराजी जो यहां रहकर पढ़े भी राम मंदिर में रहकर उनका धिरन भी हुआ पढ़े भी थी शास्टरी तक पढ़े और B.A.M.A तक पढ़े अंग्रेजी पढ़े दिए भी यहां पढ़े कोलेज की शिक्षा, संस्कृत की शिक्षा महाराजी की यहीं हुई ललितपुरवाले महाराजी की और महाराजी कहते थे कि अद्वत संस्कृत का संत सेवा का स्थान था ये खाती पुरा रहा है क्योंकि station से निकट बसी strand से निकट तो निरंतर संत पहुंचते रहते थे और सड़ेष की सेवा होती थी किसी भी परंप्रा का किसी भी संप्रदाय का साधू किसी भी समय पहुंच जाए राम मंदिर में सब के लिए प्रसाथ था सब के लिए रूटी थी महारा जी कहते थे भगवान को भोग लगने के बाद पांसाथ मूर्ती का प्रसाद रख दिया जाता था कि साम तक जब भी साधू आते चले जाएं पहले प्रसाद पाओ तावासन लगाओ रात में भी ब्यारू के बाद पांसाथ मूर्ती की गरम गरम ब्यारू रख दी जाती थी रात्री को एक डेड़ बजे भी कोई साधू आवे तो यहां महात्मा जो थे वो कहते थे भई प्रसाद पाओ तो महात्मा कहते हम तो बारा बजे के बाद पाते नहीं आपका नियम है कि आप 12 बजे के बाद कुछ पाते नहीं हमारे इस्थान का नियम है कि भूखे साधू को आसन लगाने देते नहीं तो यदि भीतर आसन लगाना है तब प्रसाथ पाना पड़ेगा और नहीं तो बाहर भी स्राम कर लो सुवे रहा ना कि अभी नहीं अरे भाई हमारा नियम है भाई तुमारा आपका नियम छूटेगा उसका दोस हम अपने सिर पे लेते हैं आप प्रसाथ पाओ पताने कहां से चले कब से चले अब ऐसी संथ सिवा वहां होती थी दुर्भाग्य था कोई समय का फेर होता है अनुचित विचारधारा वाले लोग आए और उन्होंने उस स्थान को जितना हो सका उतना नश्ट किया और जिन्होंने नश्ट किया वे स्वयम भी नश्ट हो गए वे भी नश्ट हो गए और पूजी स्री लड़ित पुर्वाले महराजी ने जब दास को निरसिंग भगवान की सेवा प्रदान की उस समय उन्होंने एक ही बात कही थी कि मेरे सरीर में कोई रोग नहीं था पर इंदोर का स्थान नश्ट हो गया इस बात के चिंतन से कि वहां संत सेवा बंद हो गई भगवान की सेवा बंद हो गई इस बात की इतनी पीड़ा हमारे मन में हुई कि हमारे शरीर में रोगों ने घर कर लिया हम शुगर से पीड़े को महराजी ने हम तो निरास हो चुके हैं तुम पर यदि कुछ बने तो तुम करो कोसिस परम पुजिस्री बरानवाले महराजी ने जाकर उनके इस्मरण के बिना ये राम बंदिर का इस्मरण जैसे अधूरा है बरानवाले महराजी बढ़ारे कलेक्टर के यहां भी उन्होंने हंगामा किया गर्जें तर्जें सहज असंका मानहु ग्रसंच हते हैं लंका वो हन्मान जी वाला रूप महराजी ने दिखाया महरा कलेक्टर काम गया यह भी आत्मदाह करता हूँ हजारों साद्व आत्मदाह करेंगे उन महापुरुष का संकल्प जैसे तैसे भगवान के पुजारी के रूप में राम गुपाल दास की नियुक्ती हो गई राम मंदिर के पुजारी के रूप में नियुक्ती हो गई रहने की जगह नहीं थी आनन्द महीमा आस्रम वाले पुज्य स्वामी जी ने अपने हाँ आस्रे दिया बड़ी विकट परिष्थिती थी हम पुझे आनन्वी मा आस्रमबाले स्वामी जी परम पुझे प्रातस्मरणी परम सिद्ध संत श्री केदार स्वामी जी महराज बेपधारे साम का समय था यही समय होगा राम लला के निकट आये वहां हम लोगोंने कुस्पश तुलसी दल अर्पित किया आर्ती की भोग लगाया तो पुझे श्री आनन्वी मा आस्रमबाले स्वामी जी ने हम भी नेरास्थे की वही इतना संगर से, इतना क्लेश है क्या करें कैसे होगा पुझ स्रीकेदार स्वामी जीने कुछ पुष्प भगवान के चर्णों में रखे और थोड़ी देर में ध्यानस्त रहे एक डेड़ मिनिट दो मिनिट नेत्र बंद करके ऐसे जोके रहे फिर सैसा खड़े हुए और एक भावावेश में बोले मंदर बन गया हमको तो बना हुआ दीकरा मंदर यह सब्दत है उनके मुझे मंदर बना हुआ दिखाई पड़ रहा है कब बनेगा यह राम जी जाने लेकिन मंदर बनेगा कोई विखनबादा नहीं रहेगी सब समन हो जाएगा प्रसाप राम गोपाल दास को आस्रवाद दीजिए कि यह धैरी नकों में ढटे रहें शिष्य और पुत्र की प्रसंसा करना धर्म शास्त्र में नीती शास्त्र में वर्जित कहा गया पुत्र और शिष्य की प्रसंसा नहीं करनी चाहिए लेकिन सत्य न कहना भी दोश है जिस बिकट संगर्स की इस्थिती में राम गोपाल दास यहां रहे उस इस्थिती में कम से कम अभी जो नजर में हमारे साधु मुलुक पीछ के हैं उनमें कोई ऐसा नहीं दिखाई पुड़ा जो इतने संगर्स की इस्थिती में हम रुख सकता था सब तरह के इनकूलता में तो सब रह सकते हैं लेकिन जहां प्राणों पर संकत हो लोग किसी भी समय जान से मार देने के लिए तैयार बैठे हो उस इस्थिती में न रहने का ठिकाना न खाने का ठिकाना उपर से इतना संकत और डटे रहना ये निस्थित हरी गुरु संतों की क्रिपासे जो इनके मन में धहरिया आया उस दैरी का यशुव परिणाम गुआ कि आज यशुव घड़ी इंदोर के इतिहास में पुनहां परावर्तित हुई पूज्य स्री लक्ष्मन दाश्री महराज पच्कुया की स्री महंत अशोग जी वे ही एक इस ट्रस्ट में ऐसे थे कि जो कमर कसके हम लोगों के पक्ष में खड़े थे बाकी तो सब खिलाप ही थे और पुछ पच्कुया वाले महराजी ने भी इतना सयोग दिया कि उनके रिण से भी हम कभी उरण नहीं हो सकते बहुत सयोग किया उनके किसी भी परष्थिती में और जैसा उन्होंने समर्पित भाव से सयोग किया उनके सामने ही मंदिर का निर्मान आरंब हो गया विजय हो गई मंदिर का निर्मान भी आरंब हो गया बड़े प्रसनत है मंदिर को देख करके जैसा उन्होंने समर्पित सहयोग किया योगदान किया और उनके प्रयास से हाई कोट के द्वारा अपने पक्ष में ही दिरने आया कि हमाता जी बैठी है और भी प्रेमी लोग बैठे हैं सब लोगोंने समर्पित भाव से प्रयास किया और जो न्यायोचित सर्वोच न्यायले ने राम मंदर के लिए फैसला दिया वही न्यायोचित फैसला मान्य उच्छ न्यायले ने स्री राम मंदर खाती पुरा के पक्ष में दिया मंदर निर्मान का प्रसस्त हुआ और आज दिव्य भव्य मंद्र बन कर तैयार हो गया लक्ष्मन दास्टी महराज ने जैसा सहयोग किया वैसा ही समर्वित भाव से उनकी सेवा उनका सहयोग स्री राम गोपाल दास्टी में दिया यह बहुत अच्छी बात जिसने हमारे उपर किसी भी प्रकार का उपकार किया हो उसके प्रति यदि हम करतग्य नहीं होते हैं रदय से तो हम करतग्य न माने जाएंगे सारे पापों का प्रैस्चित है पर करतग्य नता का प्रैस्चित नहीं राम गोपाल दास्टी ने एक करतग्य संत की भूमी का निवाते हुए पच्कुया वाले महराजी को भी पूरा सहयोग किया और अंतिम छण तक उनकी सेवा का अवसर सवभागी भी उन्हें मिला और उनके अपने संकल्प के अनुरूप ही वो बार बार हमसे कहते थे सभाओं में कहते थे हमको तो कितनी बार उन्होंने कहा किराम गुपाल दाज्जी को कहे दो आपकी कफा होगी मैं इनको चाधर उड़ा तक और जाने के मुष्किल से पानसाथ दिन पहले क्या और कम दो दिन पहले दो दिन पहले ही कहा अरे इनको महंत बनाना है इनको महाराज में जल्दी अब मेरे सरीर का कोई छिकाना नहीं है दो दिन पहले का और पच्छकुया में भी पीकम जी महाराज ने गाम गोपल दाश्ची को अपनी सेवा में स्विकार किया इन दोर के साधु समाज का भरपूर सहयोग इन्हें प्राप्त हुआ और पूज श्री डाकोर वाले महाराजी जो हमारे रामानंदी विरक्त संतों की परंपरा में श्री मंगल पीठा दिस्वर टीला द्वारा चारे डाकोर वाले महाराजी हैं कुम्भ में जिनकी महिमा गरिमा सर्वोपरी रूप में परतिष्टित रहती है ऐसे पूज्य स्री डाकोर वाले महराजी अनंतस्री समलंकृत मंगल पीठा धिस्वरटीला गाद्याचारी स्री स्वामी माधवाचारी जी महराज भी पच्कुया में भी पधारे आकर उन्होंने सारी स्थिति को समाला और इस वार वो बहुत व्यस्त थे अयोध्या में हमने इन्होंने चर्चा की थी तो उन्होंने मना ही किया था कि हम नहीं आ सकते पर अयोध्या जी में जब हमने आगरह किया ओले कैसे होगा हमको डाकोर जी जाना है बंबई भी जाना है यहां पूरा समय लग गया हमने कैसे होगा यह हम नहीं जानते हैं सोचेंगे नहीं आपको आना ही है तो हसकर बोले भाई आपने तो आडर कर दिया आडर कर दिया तो तो मानना पड़ेगा नहीं कि आडर नहीं हमारी तो प्रार्तना है आग्र है हमारा आपको आना चाहिए वे भीक्रपा करके पधारे और कल भी उन्होंने मंदिर देखा आज सुवेरे उठकर पूरा अपने नितनियम के बाद पूरा मंदिर उपर से नीचे तक पूरा देखा बोले हमारा तो रोम रोम प्रसंद हो गया इस मंदिल को देखार बहुत प्रसंद हो एक प्रकार से जो उर्जा अयुद्या से संत लेकर आये थे वे संत यहां पधारे अनेक महा मंदिले स्वर उनके साथ थे और उनके आगमन से इस उत्सव का जो शोहारम हुआ इस उत्सव की जो शोहा हुई वह भी अपने आपने दिव्यतम हुई श्री सिताराम प्रतितिन सत्संग एवं दर्शन के लिए श्री महराजी के ओफिशल चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें